नमस्कार, एमसीक्यू से संबंधित आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न कि उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी कि नाटो के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन कथन है। पहला कथन, यह उत्तरी अटलांटिक संधि द्वारा स्थापित एक राजनीतिक और सैन्य गठबंधन है। दूसरा कथन, इसका मुख्यालय बेल्जियम स्थित ब्रुसेल्स में है। और तीसरा कि मई 1955 में सोवियत संघ तथा मध्य और पूर्वी यूरोप के सात अन्य पूर्वी ब्लॉक समाजवादी गणराज्य के बीच नाटो का मुकाबला करने के लिए वार्सा संधि नामक सामूहिक रक्षा संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सही है या कौन से कथन सही हैं? चार ऑप्शन हमारे पास। ऑप्शन ए केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा, तीनों के तीनों कथन सत्य है। अब हम करते हैं इसकी व्याख्या। तो सबसे पहली बात तो यह है कि आखिर यह समाचार में क्यों रहा। समाचार में इसलिए नाटो है क्योंकि नाटो ने यूक्रेन को 48 लेपर्ड 2A4 tank देने का वादा किया और इस वादे के बीच नाटो ने यह बात कही है कि नाटो देश तोपों के उत्पादन में इसलिए तेजी ला रहे हैं क्योंकि यूक्रेन पश्चिम की आपूर्ति की तुलना, मतलब पश्चिम के द्वारा जितनी आपूर्ति की जा रही है यूक्रेन को, उसकी तुलना में बहुत तेजी से इसका इस्तेमाल कर रहा है। अब नाटो और वार्सा संधि के बारे में, तो उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन नाटो उत्तरी अटलांटिक संधि या वाशिंगटन संधि द्वारा स्थापित एक राजनीतिक और सैन्य गठबंधन है और नाटो का मुख्यालय बेल्जियम स्थित ब्रुसेल्स में है। वहीं अगर वार्सा पैक्ट की हम बात करें तो वार्सा पैक्ट को नाटो के लिए शक्ति संतुलन या काउंटरवेट के रूप में स्थापित किया गया था। वार्सा पैक्ट एक सामूहिक रक्षा संधि थी जिसे सोवियत संघ तथा मध्य और पूर्वी यूरोप के सात अन्य पूर्वी ब्लॉक समाजवादी गणराज्य के बीच मई 1955 में हस्ताक्षर किया गया था। बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी यमुना के बाएं किनारे की सहायक नदियां हैं? पहला चंबल, दूसरा गोमती, तीसरा कोसी, चौथा घाघरा, पांचवा गंडक और छठा हिंडन। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन से सही हैं या कौन सा सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, दूसरा और तीसरा, ऑप्शन बी केवल चौथा और छठा, ऑप्शन सी केवल दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा, ऑप्शन डी ऊपर के सभी। आइए देखते हैं कि इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी कि दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा। मतलब ये कि गोमती, कोसी, घाघरा, गंडक और हिंडन ये यमुना के बाएं किनारे की सहायक नदियां हैं। आइए अब इसे हम देखते हैं विस्तार के साथ। सबसे पहली बात तो यह कि यह समाचार में क्यों है, इसलिए क्योंकि यमुना बाढ़ के मैदान पर अतिक्रमण को रोकने के लिए दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर वी के सक्सेना ने उसके क्षेत्रों को सुनिश्चित करने के लिए प्रादेशिक सेना की एक कंपनी शामिल की है। यह जो प्रादेशिक सेना है वह स्वच्छ गंगा के लिए राष्ट्रीय मिशन द्वारा प्रदान की गई संचालन को संभालेगी।
अब हम बात करते हैं यमुना के बारे में। तो यमुनोत्री जो हिमालय पर्वत में हरिद्वार के उत्तर में है, यमुना का स्रोत है। साथ ही यमुना नदी जो गंगा नदी की एक प्रमुख सहायक नदी है, उत्तरकाशी जिले में औसत समुद्र तल से लगभग छह मीटर की ऊंचाई पर निचले हिमालय की मसूरी श्रृंखला में बंदरपूंछ चोटियों के पास यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है। अब हम यमुना की अगर सहायक नदियों की बात करें तो बाईं सहायक नदियां हैं गोमती, घाघरा, गंडक, हिंडन और कोसी, और दाहिने किनारे की सहायक नदियां हैं चंबल, बेतवा, केन और सिंध। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, आदि महोत्सव जनजाति मामलों के मंत्रालय भारत सरकार और भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन विकास संघ ट्राइफेड की एक संयुक्त पहल है। दूसरा, यह महोत्सव खाद्य और वन उत्पादों की पहचान करेगा जिन्हें वन धन योजना के तहत संसाधित, मूल्यवर्धित और विपणन किया जा सकता है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन से कथन सही है या कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी ना तो पहला ना ही दूसरा। देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। तो इसका सही जवाब है सी। इसका मतलब यहां पर है कि पहला और दूसरा दोनों कथन सही है। आइए हम करते हैं इसकी व्याख्या। तो सबसे पहली बात यह कि आखिर यह समाचार में है क्यों? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में ट्राइफेड के आदि महोत्सव आदिवासी उत्सव का उद्घाटन किया और यह बात कही कि अगर इस तरह के आयोजन किए जाते हैं तो यह भारत के विविध जनजातीय संस्कृतियों का एक साथ आना विविधता में एकता को नई ऊंचाई देने जैसा है। और वहीं अगर हम आदि महोत्सव के बारे में कहें तो आदि महोत्सव नौ दिवसीय जनजातीय उत्सव है और जनजातीय मामलों के मंत्रालय जो भारत सरकार से संबंधित है और भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन संघ जिसका संक्षिप्त रूप ट्राइफेड है की संयुक्त पहल है। और यह महोत्सव खाद्य और वन उत्पादों की पहचान करेगा जिन्हें वन धन योजना के तहत संसाधित, मूल्यवर्धित और विपणन किया जा सकता है। इस साल यह त्योहार 16 फरवरी से शुरू हुआ है और 27 फरवरी 2023 को समाप्त होगा। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है कि जीएसटी परिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन कि संविधान का अनुच्छेद 246 ए जीएसटी पर कानून बनाने के लिए संसद और राज्य विधानमंडल दोनों को एक साथ शक्ति देता है। दूसरा कि जीएसटी परिषद द्वारा की गई सिफारिशें बाध्यकारी हैं। और तीसरा, जीएसटी में उत्पाद शुल्क, मूल्य वर्धित कर यानी कि वैट, सेवा कर, विलासिता कर आदि जैसे अप्रत्यक्ष करों को शामिल किया गया है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन से कथन सही नहीं है या कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी केवल तीसरा और ऑप्शन डी कोई नहीं। आइए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी। इसका मतलब यहां पर यह है कि ऑप्शन बी मतलब केवल जो दूसरा कथन है वह सही नहीं है। आइए हम करते हैं अब इसकी व्याख्या।
तो सबसे पहली बात कि आखिर यह समाचार में क्यों है, तो समाचार में इसलिए है क्योंकि अनौपचारिक क्षेत्र के स्क्रैप डीलरों द्वारा गैर अनुपालन से उत्पन्न होने वाली परिचालन कठिनाइयों और कानूनी विवादों को देखते हुए केंद्र ने जीएसटी परिषद के समक्ष स्क्रैप धातु की खरीद पर जीएसटी लेवी को रिवर्स चार्ज तंत्र में स्थानांतरित करने के लिए वह इस पर विचार करेगा और फिर जीएसटी लेवी को स्थानांतरित करेगा। अब हम बात करते हैं जीएसटी परिषद के बारे में। तो संशोधित संविधान के अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए वन के अनुसार जीएसटी परिषद का गठन अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए के प्रारंभ होने के 60 दिनों के भीतर राष्ट्रपति द्वारा किया जाना है और अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए को 12 सितंबर 2016 से लागू करने की अधिसूचना 10 सितंबर 2016 को जारी की गई थी और उसके आधार पर जीएसटी परिषद का गठन कर दिया गया। फिर आगे कि संविधान का अनुच्छेद दो सौ छियालीस से जीएसटी पर कानून बनाने के लिए संसद और राज्य विधानसभाओं दोनों को एक साथ शक्ति देता है। और अगर हम इसी की व्याख्या आगे देखें इससे संबंधित कुछ और तथ्यों की, तो सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है कि जीएसटी परिषद द्वारा की गई सिफारिशें बाध्यकारी नहीं है। साथ ही जीएसटी में उत्पाद शुल्क, मूल्यवर्धित कर, संक्षेप में वैट, सेवा कर और विलासिता कर आदि जैसे अप्रत्यक्ष करों को शामिल किया गया है। अगर हम जीएसटी परिषद की बात करें तो जीएसटी परिषद जो केंद्र राज्यों का एक संयुक्त मंच होता है उसमें निम्नलिखित सदस्य शामिल होते हैं। पहला केंद्रीय वित्त मंत्री जो कि अध्यक्ष होते हैं, फिर केंद्रीय राज्य मंत्री, वित्त राजस्व प्रभारी जो इसके सदस्य होते हैं, साथ ही साथ वित्त या कराधान के प्रभारी मंत्री है या प्रत्येक राज्य सरकार द्वारा नामित कोई मंत्री। बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर कि संविधान के बावनवें संशोधन 1985 द्वारा दल बदल विरोधी कानून का प्रावधान निम्नलिखित में से किस अनुसूची में किया गया है? ऑप्शन ए आठवीं अनुसूची, ऑप्शन बी दसवीं अनुसूची, ऑप्शन सी सातवीं अनुसूची और ऑप्शन डी दूसरी अनुसूची। देखते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि सातवीं अनुसूची। तो इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन बी यानी कि दसवीं अनुसूची। आइए हम इसकी व्याख्या करते हैं। व्याख्या करने से पूर्व हम यह देखते हैं कि आखिर यह समाचार में क्यों है। समाचार में इसलिए है कि उत्तर प्रदेश के प्रमुख विपक्षी दल समाजवादी पार्टी ने विधानसभा द्वारा अपने विधायक अब्दुल्ला आजम की तत्काल अयोग्यता पर सवाल उठाया। अब अगर हम दसवीं अनुसूची की बात करें तो भारतीय संविधान की जो दसवीं अनुसूची है, जिसे लोकप्रिय रूप से दल बदल विरोधी कानून के रूप में जाना जाता है, इसे 1985 में बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान में शामिल किया गया था। इसके अंतर्गत यह उस प्रक्रिया को निर्धारित करता है जिसके द्वारा विधायकों को एक याचिका के आधार पर पीठासीन अधिकारी द्वारा दल बदल के आधार पर अयोग्य घोषित किया जा सकता है। और दल बदल के आधार पर अयोग्यता के जो प्रश्न होते हैं उस पर निर्णय सदन के पीठासीन अधिकारी को भेजा जाता है और उसका निर्णय अंतिम होता है। बढ़ते हैं अपने अंतिम प्रश्न की ओर। प्रश्न है कि इस प्रजाति की आईयूसीएन स्थिति कमजोर है और इसे भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची ए में रखा गया है। यह मध्य एशिया के पहाड़ी परिदृश्य में वितरित है। इसका वैज्ञानिक नाम पैंथेरा उनसिया है। यह विशेषता निम्न में से किस प्रजाति की है? तो यहाँ चार ऑप्शन हमारे पास, ऑप्शन ए हिम तेंदुआ, ऑप्शन बी लाल सैंडर्स, ऑप्शन सी एशियाई जंगली कुत्ता और ऑप्शन डी हॉर्नबिल्स। आइए देखते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, मतलब हिम तेंदुआ। आइए करते हैं इसकी व्याख्या। सबसे पहली बात यह कि आखिर यह समाचार में क्यों है, तो यह इसलिए है क्योंकि उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में दारमा घाटी में लगभग 11,120 फीट की ऊंचाई पर पहली बार हिम तेंदुए को देखा गया है। अगर हम इन हिम तेंदुए के बारे में बात करें तो इसका वैज्ञानिक नाम पैंथेरा उनसिया है। यह भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची 1 में सूचीबद्ध है। साथ ही हिम तेंदुए की आईयूसीएन स्थिति कमजोर है। इस प्रकार आज के एमसीक्यू से संबंधित इस वीडियो में हमने कुल 6 प्रश्नों को देखा और उससे संबंधित तथ्यों और अवधारणाओं पर हमने चर्चा की। इसके साथ ही इस वीडियो को हम यहीं विराम देते हैं। फिर मिलते हैं नए प्रश्नों के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.